अगर अगर यह वीडियो देख रहा है तो मैं उन्हें यही कहूँँगा कि आप थोड़ा सा अपने अपने एटिचूट को कॉंट्रॉल करें तो आप इंशालत आप एमस दोनी नेक्स्ट हो सकते हैं अपने परफॉमन्स पाकिस्तानियों को कैसी लगती है खर मुझे तो हार्दिक पांडिया शुरू से ही बहुत पसंद है अब यह बाकी लोगों को कितने पसंद है यह तो हम उनसे ही जानेंगे तो यह बात करते हैं लोगों से असलामलेकुम वालेकुस्लाम आपकाना औरंग्जेब अच्छा औरंग्जेब इंडियन टीम की प्लेयर हार्दिक पांडिया उनके बारे में क्या उपीनियन है उनके बैटिंग बॉलिंग अब कैसे लगती है अगर कहा जाए कि वह बहुत एक अच्छे प्लेयर है तो यह सबसे पहले तो यह बहुत अच्छी है के वह जब भी आते है फूर्थ या फिफ्थ जो है पोजिशन पे खेलने लिए काफी अच्छी है क्योंकि बेट भी अच्छी बेटिंग देची करते हैं और बोलिंग बोलिंग में कभी एक बार गलती कुथाई कर जाते हैं लेकिन बैट उनका काफी अच्छा है हाथी पांड यह जो एक न्यू टाइलेंट है ठीक है बहुत अच्छा रूंड रहा है ठीक है और बहुत तेज खेलता है और वन ऑफ किसी से कंपेर करें तो वहाब रहा जाए तो अगर आप किसी इंटरनेशनल प्लेयर से कंपेर करें तो किसके साथ करेंगी अब्दूराजाग से अच्छा मुझे ये बताए कि हार्दिक पाने के जो बहेवियर है वह आपको कैसा लगता है जैंटल क्रिकेटर और नॉट नॉट पिशे बाइटर अच्छा है और उनका भी वियवियर जो टीम को लेकर सी सब्सक्राइए और अच्छा और अच्छे लगता है गारें यापधर करें हम जो है वो लेकिन जो है वो बेकिन उसक्ति अच्छी है वो तेज थेलने वाला प्रेह ब्रेया धर्सी वह थोड़ बहुत अच्छे जारम कोई कमी नहीं है अकसर पहले तो मेचिस बहुत ज्यादा देखते थे किर्केट के तो यह वर्ल्ड कप ज्यादा नहीं देखा है मैंने वैसे अधिक पॉंडिया की जो बेटिंग और बोलिंग जा तक मैंने देखी है वो बेतर है अच्छा और अंडर है हम के सकते हैं दुनिया में अगर ऐस तरह अलोंडर ओने चाहिए अगर की क्रिकट आप ने देखी होगी इंगलर्ड की जो पहले क्रिकट की तिया उसमें तिरफ था सीधा बैठ आप उन्होंने क्रिकट को बदल दिया है उसनोंने क्रिकट को बदला है तो उस वजह से उनकी क्रिकट बदलने की वजह से ना उनकी टीम अच्छी हो गया आप देखें तो उन्हों हो रूट को भी दंकी दीगिए आप इस्ट्राइक अच्छी निया निकाल सकते हैं तो उसने भी अपनी स्ट्राइक करो टेट की अच्छा हार्ड हीटर हैं अगर हमाथ करें लेकिसी भी टीम में है इमाद वसीम उसके साथ हम कंपेर कर सकते हैं इस तरह तो दुनिया में बहुत सारे अर्लोंडर है लेकिन हमारे पाकिस्तान में इस वक्त अगर हम कंपेर करना चाहिए इमाद वसीम के साथ हम कंपेर कर सकते हैं अल्कुल उसको आप उसको कंपेरिजन कर सकते हैं मैं उसका कंपेरिजन मैक्सवेल के साथ करूंगा जो अस्टेलियन बैट्समेन है और वह बहुत हार्ड हीटर है और बहुत अच्छी तरह जो है आई कंटेक्ट के साथ बहुत देख के और अच्छी तरह बैटिंग करते हैं वह भी अग्रेसिव है थोड़ा सा और लेकर थोड अग्रेसिव रहते हैं और थोड़ा सा एटिचूड में रहते हैं और किसी अब तक ही ठीक भी है कि अगली टीम के उपर प्रेशर करने के लिए प्रेशराइज करने के लिए लाइक दिस पाकिस्तान जो है काफी अर्से से 7-7 मैचिस जो है अगर आई-सी-सी की हिस्ट्री द सेट करके आते हैं और जेहन में उनके माइड के अंदर यह होता है कि यह पहले मैनेजमेंट उनकी अच्छी है कि अगर आपने अगली टीम की बॉलिंग को टार्गेट करना है अगली टीम की बैटिंग को टार्गेट करना है यह जो चीजे हैं उनकी बहुत अची है स्पोज अगे कि वीडियो हार्दिक पानिया देख रहा है तो आप उसी क्या मैसेज देना चाहेंगे कि अपने टीम को सपोर्ट करते रहें अच्छा परफॉर्म करते रहें और अच्छी परफॉर्मस के साथ अपने मुलक का नाम भी रोशन करें मैसी यही है कि थोड़ा सा और बेतर कार ने मतला अपनी बॉलिंग को बैट्समें तो हैं अबिल्टी है उनमें मैजित वाने की असानी से जी सकते हैं इडिया को अगर फ्यूचर में देखा जाए तो एक बहुत अच्छे प्लेयर भी साबित हो सकते हैं इंडियन टीम के लिए उन्हें यही मसीज देना चाहेंगा एक हवाम ने आपको इज़त दी है ठीक है और आपको इस मेंजिल तक पहुंचाया है तो आपको इमान धारी से और शोर के साथ खेलना चाहिए क्योंके आपक्व कि इतने ज्यादा फैन्स हैं ठीक है तो अगर इमान धारी से खेलेंगे कि कि उनको इज़त और श्रवत हो जादा मिलेगी, तो हमा उनसे अमेर यही करते हैं, कि वो तियज कहलेंगे, अच्छा कहलेंगे, और इमानदारी से खेलेंगे। मैं यह मेसिज़ देना चाहता ओचाए कुई भी करकेटर उसको यह मेसिज़ देना चाहता हो कि सपोर्स को सपोर्स तक हिए यहिंड ना किस पोर्स से आप सियसत बना लिया को और चीज पर कर ले तो स्पोर्डों स्पेर टोना जाए बंदे में स्पोर्ड पोर्व तक मेरूद होना जाए जी आज किस वीडियो में आप ने लाइ मेज़िन से वेटीन। झाने वी कुर लीज जब हुई झानी को लाइ टेडनी अगस्ट कर दो बश्टलीसे और मेज़ हुई जब हो लाइ जुटानी के जूब तो लाइ टूरम है।